10th science chapter 2 अम्ल, क्षारक एवं लवण के अंतर्गत आज हम हाइड्रोजन के उपयोग और क्लोरीन के उपयोग देखेंगे। हाइड्रोजन हम जानते हैं कि एक अत्यंत ज्वलनशील गैस है और इस गैस के क्या उपयोग हो सकते हैं, हाइड्रोजन के क्या उपयोग अलग-अलग स्वरूपों में हो सकते हैं। तो हाइड्रोजन का जो सबसे पहला महत्वपूर्ण उपयोग है वो है HCl अम्ल के उत्पादन में। और हमें पता है कि जो HCl अम्ल है वो एक प्रबल अम्ल है और HNO3 और H2SO4 के साथ-साथ इसे भी मिनरल acid कहा जाता है। तो ये HCl अम्ल के उत्पादन में हाइड्रोजन का उपयोग होता है। साथ ही हाइड्रोजन का जो उपयोग है वो लिक्विड हाइड्रोजन को आपने सुना होगा कि लिक्विड हाइड्रोजन का जो उपयोग है वो लिक्विड हाइड्रोजन का उपयोग रॉकेट ईंधन में होता है। तो रॉकेट फ्यूल में या रॉकेट के ईंधन में लिक्विड हाइड्रोजन का उपयोग होता है। तो हमने अभी हाइड्रोजन के दो उपयोग देखे। पहला हाइड्रोजन का उपयोग है HCl अम्ल के उत्पादन में, जिसको हम प्रबल अम्ल बोलते हैं। और दूसरा उपयोग इसका हमने देखा कि इसका जो लिक्विड हाइड्रोजन का रूप है उसका उपयोग रॉकेट ईंधन के अंदर होता है। फिर हाइड्रोजन का उपयोग महत्वपूर्ण उपयोग होता है वेजिटेबल घी या वनस्पति घी या मार्गरीन बनाने में। तो क्या होता है कि तेलों का हाइड्रोजनीकरण करते हैं और तेलों के हाइड्रोजनीकरण से क्या बनता है, वनस्पति घी या मार्गरीन बनाने में इसका उपयोग होता है। तो तेलों का हाइड्रोजनीकरण करना जिससे वनस्पति घी बने तो वो या मार्गरीन बनाने में इसका उपयोग होता है। ये महत्वपूर्ण उपयोग हुए। एक और अगर हम इसका महत्वपूर्ण उपयोग लें तो इसका महत्वपूर्ण उपयोग है फर्टिलाइजर्स के लिए अमोनिया बनाने में। तो जो फर्टिलाइजर्स हम खेतों में उपयोग में लाते हैं तो वो उसका महत्वपूर्ण घटक होता है अमोनिया NH3। तो इसमें हाइड्रोजन की सहायता से इस अमोनिया को बनाया जाता है और फिर ये अमोनिया जो है ये फर्टिलाइजर्स का एक महत्वपूर्ण घटक हो जाता है। तो फर्टिलाइजर्स बनाने के लिए या फर्टिलाइजर्स के लिए अमोनिया की ज़रूरत पड़ती है और उस अमोनिया को बनाने में हाइड्रोजन का उपयोग होता है। तो हमने बेसिकली जो हाइड्रोजन के उपयोग देखे तो चार महत्वपूर्ण उपयोग हमें ध्यान में रखना है। एक तो ये कि वो HCl अम्ल के उत्पादन में उसका उपयोग होता है। दूसरा लिक्विड हाइड्रोजन का उपयोग रॉकेट ईंधन में, रॉकेट फ्यूल में होता है। तीसरा जो है तेलों का हाइड्रोजनीकरण करके वनस्पति घी या मार्गरीन बनाने में होता है। और चौथा महत्वपूर्ण उपयोग है कि फर्टिलाइजर्स के लिए अमोनिया बनाने में हाइड्रोजन का उपयोग होता है।
इसी प्रकार से अगर हम देखें तो क्लोरीन के क्या उपयोग हैं, तो क्लोरीन के उपयोग में अगर हम देखें तो यह भी एक गैस है और क्लोरीन आ, हमें पता है कि क्लोरीन जो है वो बहुत महत्वपूर्ण, विभिन्न स्वरूपों में बहुत महत्वपूर्ण रूप से हमारे काम में आती है। तो जैसे क्लोरीन का अगर हम एक बहुत महत्वपूर्ण उपयोग अगर देखें तो इसका एक उपयोग कॉमन है हाइड्रोजन के साथ साथ, क्योंकि हाइड्रोजन और क्लोरीन मिलकर HCl अम्ल का उत्पादन करते हैं, तो हाइड्रोजन के उपयोग में भी HCl अम्ल का उत्पादन लिख सकते हैं और क्लोरीन के उपयोग में भी हम HCl अम्ल के उत्पादन में इसको लिख सकते हैं। तो ये HCl अम्ल के उत्पादन में क्लोरीन के उपयोग और हाइड्रोजन के उपयोग, तो यहाँ ये एक उपयोग कॉमन है, तो आप बहुत आसानी से इस कॉमन उपयोग को याद रख सकते हैं कि जब भी हाइड्रोजन का उपयोग पूछा जाए या क्लोरीन का उपयोग पूछा जाए तो हम HCl अम्ल के उत्पादन में इसका उपयोग लिख सकते हैं। साथ ही जो क्लोरीन होता है उस क्लोरीन का दूसरा महत्वपूर्ण उपयोग है ब्लीचिंग पाउडर बनाने में। ब्लीचिंग पाउडर जिसको हम विरंजक चूर्ण भी कहते हैं, तो विरंजक चूर्ण बनाने में इस क्लोरीन का महत्वपूर्ण उपयोग होता है। और जो विरंजक चूर्ण होता है वो वस्त्र उद्योग में सूती और लिनेन के विरंजन में काम में आता है। लॉन्ड्री में और घरों में भी कपड़ों के विरंजन में इसका उपयोग होता है और साथ ही ये रोगाणुनाशक के रूप में भी उपयोग में हम लाते हैं। तो ये बहुत महत्वपूर्ण घटक है और उद्योगों में अपचायक के रूप में भी इसका उपयोग होता है ब्लीचिंग पाउडर का। तो क्लोरीन जो है वो ब्लीचिंग पाउडर बनाने के काम में आता है, ये इसका एक बड़ा महत्वपूर्ण उपयोग है। और ब्लीचिंग पाउडर जो है वो हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। और हमने भी बात की कि उद्योगों में अपचायक के रूप में और वस्त्र उद्योग उद्योग जो होता है उसमें सूती और लिनेन के विरंजन में और साथ में ये एक रोगाणुनाशक के रूप में भी यूज़ में लाते हैं। तो ये हमारा जो क्लोरीन है ये एक महत्वपूर्ण हमको यौगिक उपलब्ध कराता है। तो ब्लीचिंग पाउडर के रूप में भी इसका उपयोग ब्लीचिंग पाउडर बनाने में भी होता है। अब इसका जो तीसरा उपयोग है हम बात कर रहे हैं, क्योंकि क्लोरीन की अपनी एक बहुत बढ़िया प्रॉपर्टी होती है, एक शानदार प्रॉपर्टी है जल की स्वच्छता में, मतलब पानी को आ, स्वच्छ करने में या स्टरलाइज करने में क्लोरीन का बड़ा महत्वपूर्ण उपयोग है। और यही कारण है कि हम कह रहे हैं कि रोगाणुनाशक के रूप में ब्लीचिंग पाउडर बनाने में इसका उपयोग होता है। और जल की स्वच्छता में मतलब जैसे कि स्विमिंग पूल्स आदि में भी इसको आ, डाला जाता है, तो वहाँ ये जल को स्वच्छ करने के काम में आता है। फिर इसका जो चौथा महत्वपूर्ण उपयोग हम कह रहे हैं वो है पीवीसी, सीएफसी, है ना, क्लोरोफार्म, CCl4।
तो ये बनाने में इसका उपयोग होता है। तो अब इसमें पीवीसी बनाने में जब इसका उपयोग हम करते हैं तो ये इसको एक्चुअली पीवीसी को क्या करता है कि ये फ्लैग रेजिस्टेंस, फ्लेम रेजिस्टेंस बनाता है। और आजकल तो सीपीवीसी का ज़माना है, तो वो सीपीवीसी का शब्द ही वही है कि क्लोरिनेटेड पीवीसी, पॉलीविनाइल क्लोराइड। तो क्लोरिनेटेड क्या होगा कि वो फायर से भी बचाता है, मतलब आग से भी बचाता है और संक्षारण या जंग से भी बचाता है। तो बहुत महत्वपूर्ण उपयोग है ये आ, क्लोरीन का पीवीसी बनाने में और सीपीवीसी बनाने में। तो इसमें क्लोरिनेटेड पीवीसी बोलते हैं, पॉलीविनाइल क्लोराइड। पीवीसी का पूरा नाम क्या है? Polyvinyl chloride. तो ये बनाने में तो ये एक तो फ्लेम या आग से, आग प्रतिरोधी बनाता है इसको कुछ हद तक, और दूसरा ये संक्षारण या जंग से भी बचाने के काम में आता है। तो ये इसको बनाने में, सीएफसी बनाने में, क्लोरोफ्लोरो कार्बन बनाने में, क्लोरोफार्म बनाने में, C C L four carbon tetrachloride बनाने में, है ना, और कीटनाशक और पेस्टिसाइड्स बनाने में भी हम एच सी एल अम्ल का उपयोग करते हैं। तो वो कि जो जल की शुद्धता में तो काम आता ही आता है, ब्लीचिंग पाउडर बनाने में रोगाणुनाशक के रूप में काम आता है, पर साथ ही ये कीटनाशक या पेस्टिसाइड्स बनाने में भी क्लोरीन का उपयोग होता है। तो क्लोरीन के जो बेसिकली उपयोग है वो है एच सी एल अम्ल के उत्पादन में, जो कि यहाँ कॉमन है हाइड्रोजन के साथ, ब्लीचिंग पाउडर बनाने में, जल की स्वच्छता में, स्विमिंग पूल आदि में, और पीवीसी, सीएफसी, क्लोरोफॉर्म। आप पीवीसी याद रख लीजिएगा, अभी एक या दो ही लिख दीजिएगा, क्लोरोफॉर्म आदि बनाने में इसका उपयोग होता है। और जो कॉमन उपयोग हमने कहा कि ये एच सी एल अम्ल बनाने में या एच सी एल अम्ल के उत्पादन में इसका उपयोग होता है, ये एक बहुत महत्वपूर्ण इसका उपयोग है जो कॉमन है। और जो एच सी एल अम्ल है वो हमें पता है कि ये एच सी एल अम्ल क्या होता है, ये प्रयोगशाला में और उद्योगों में एक प्रबल अम्ल के रूप में आ, काम में आता है। और साथ ही जो एच सी एल अम्ल होता है इसके कई अन्य उपयोग भी आप ध्यान रखिएगा, क्योंकि ये भी हमारे पाठ्यक्रम का हिस्सा है कि एच सी एल अम्ल के क्या उपयोग हैं। तो मैंने कहा, आपको बताया कि एच सी एल अम्ल जो है एक प्रबल अम्ल है, तो ये हमें पता है कि ये प्रबल अम्ल है तो रासायनिक अभिक्रियाओं में प्रबल अम्ल की जहाँ जहाँ आवश्यकता होगी या उद्योगों में जहाँ आवश्यकता होगी वहाँ इसका उपयोग हम करेंगे। और साथ ही जो जो गैल्वेनाइजेशन होता है, गैल्वेनीकरण होता है, उसके पहले इस्पात जो होता है उसकी सफाई करने के भी ये एच सी एल अम्ल काम में आता है। तो इस्पात की सफाई है ना, और साथ में एच सी एल अम्ल का उपयोग सौंदर्य प्रसाधन है ना, और औषधियाँ बनाने में भी होता है। तो मेडिसिन्स बनाने में, कॉस्मेटिक्स में भी इसका उपयोग होता है। और अमोनियम क्लोराइड बनाने में, N H four C L बनाने में इसका उपयोग होता है। और N H four C L बनाने में जब इसका उपयोग होता है तो फिर हम कहते हैं शुष्क सेल बनाने में इसका उपयोग होता है। तो ये क्योंकि वो शुष्क सेल का घटक है अमोनियम क्लोराइड, तो हम कह रहे हैं कि अमोनियम क्लोराइड बनाने में इसका उपयोग होता है। और साथ ही एक उपयोग जो यहाँ से आप ले सकते हैं कि पीवीसी बनाने में, प्लास्टिक जैसे पीवीसी आदि बनाने में भी एचसीएल अम्ल का उपयोग होता है। और एचसीएल अम्ल का उपयोग जो है टेक्सटाइल उद्योग में भी होता है, जिस टेक्सटाइल या वस्त्र उद्योग में भी एचसीएल अम्ल का उपयोग होता है। तो अभी एचसीएल अम्ल के उपयोग के बारे में भी हमने बात की कि एचसीएल अम्ल का जो है उपयोग, वो तो एक तो एचसीएल प्रबल अम्ल है तो प्रयोगशाला में या उद्योगों में प्रबल अम्ल के रूप में यूज़ हो जाएगा, इस्पात की सफाई में, औषधियाँ और सौंदर्य प्रसाधन बनाने में, अमोनियम क्लोराइड बनाने में और प्लास्टिक जैसे पीवीसी आदि बनाने में और टेक्सटाइल उद्योग में इसका उपयोग होता है। तो इस तरह से आज हमने हाइड्रोजन के उपयोग, क्लोरीन के उपयोग और एचसीएल अम्ल के उपयोग समझे। धन्यवाद।